गुद मॉर्निंग स्टुडेंट जैसे की आप सबको पता है कि आज हमारा ओनलाइन क्लास का कौन सा डे है डे थ्री ठीक है लास्ट क्लास में हमने मैज का अक्टिविटी की थी मैज की रिविजिन वर्क किया था आज हमारा टाइम टेवल के कौन सा है इंगलिश का तो आज आ जो भी आपको difficult words लगे ठीक है उनका meaning आप internet से डून सकते हैं ताकि आपको ज्यादस ज्यादा उसको समझ में आ सके ठीक है आपको पूरी कोशिश करनी है उसको story को समझने की यह story में क्या कहना चाहता है और क्या दिया गया है ठीक है आज बस आपको read करना है उसकी exercise और उसक आपको सिर्फ क्या करना है बस उसको read करना है अच्छे से और उसको समझने की पूरी कोशिश करनी है ठीक है कौन से lesson है आए देखते है यह lesson one क्या नाम है इसका the four friends मतलब चार दोस्त ठीक है यह lesson four friends के बारे में है ठीक है उन सब के बारे में लिखा गया है आपको वो सब read करना है ठीक है read करना है और उसको समझने की कोशिश पूरी करनी है ठीक है केस में क्या दे रखा है क्या बताया गया है ठीक है मैं आपसे जानने की कोशिश करूँगा अगली class में कि आपने पिछला क्या समझा ठीक है तो आज आपको बस इसको read करना है exercise हम अ division work था उसके answers अभी आपको दे दे देंगे आप अपने answer चेक कर लेना कोई भी answer WhatsApp ग्रूप में नहीं send करेगा ठीक है अब आप आप अपने पास इन सब को चेक कर लेना कि आपके कितने ठीक है और कितने गलत है ठीक है कर लेंगे यह सब ठीक है